अगर मौसम अच्छा रहा तो मैं वॉक पे जा सकता हूँ। मुझे पेंटिंग करना बहुत पसंद है, लेकिन टाइम ही नहीं मिलता हॉबी परस्यू करने के लिए। मैं इंटरव्यू में पास हो सकता था, लेकिन मेरी इंग्लिश कमज़ोर है। जब तक हम फंसे रहेंगे इस अगर मगर लेकिन में, कुछ नहीं बदलेगा। लाइफ के ups and downs, highs and lows में मैंने एक बात सीखी है कि हम तब तक ही दुखी रहते हैं जब तक हम सच्चाई एक्सेप्ट नहीं कर लेते। हम जितनी जल्दी सच्चाई को एक्सेप्ट करके आगे बढ़ेंगे, उतनी जल्दी misery ख़त्म हो जाती है और happiness शुरू। तो चलिए आज बात करते हैं कुछ ऐसे harsh truths की जिन्हें जानने और मानने के बाद मेरी लाइफ में ट्रांसफॉर्मेशंस हुए। एंड I am sure ये ट्रूथ्स आपको भी एक डायरेक्शन देंगे towards a better, meaningful and empowered life. So get empowered and stay happy. Hello, नमस्कार, मैं हूँ Swati Tiwari and welcome to my mission holistic empowerment for real success and lasting happiness. Mission से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन हिट कीजिए। सबसे पहला harsh truth है अगर मगर लेकिन। ये शब्द हमारे दुश्मन हैं। अगर मौसम अच्छा रहा तो मैं वॉक पे जा सकता हूँ। मुझे पेंटिंग करना बहुत पसंद है, लेकिन टाइम ही नहीं मिलता हॉबी परस्यू करने के लिए। मैं इंटरव्यू में पास हो सकता था, लेकिन मेरी इंग्लिश कमज़ोर है। जब तक हम फंसे रहेंगे इस अगर मगर लेकिन में, कुछ नहीं बदलेगा। कड़वा है लेकिन एकदम सच है। अगर मगर लेकिन, इसका मतलब है जज्बे की कमी, कन्विक्शन और विल पावर की कमी। जो करना चाहिए उसे करने के लिए इच्छा शक्ति और समर्पण की कमी। याद रखिए, हम कभी कुछ करके नहीं पछताते, बल्कि हम पछताते हैं उसके लिए जो हमने नहीं किया। अगला harsh truth है कि हम कभी बेस्ट नहीं बन सकते, नहीं हो सकते। जब हम कहते हैं आई ट्राइड माय बेस्ट, हम अपने सबकॉन्शियस को प्रोग्राम करते हैं कि हम इससे बेहतर नहीं कर सकते। जब हम सोचते हैं कि आई एम दी बेस्ट, हम सीखना बंद कर देते हैं, हम कंप्लेसेंट हो जाते हैं और सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स का शिकार हो जाते हैं।
तो खुद को लिमिट मत कीजिए, क्योंकि best is yet to come. और वैसे भी बेस्ट एक कंपैरेटिव वर्ड है, so try to be better, not the best, better than others, better than today. Failure is inevitable. This is the third harsh truth. I am sorry to break your heart, but welcome to the reality. वैसे भी फेलियर है क्या? सिर्फ हमारे एक्सपेक्टेशंस के मुताबिक रिजल्ट्स का ना आना। जब हमें लगा that I did my best, जब हमने अपनी एबिलिटी से ज़्यादा एक्सपेक्ट किया, जब हमने एक्सपेक्ट किया कि कॉलेज डिग्री पूरी होते ही मैं मिलियनेयर बन जाऊंगा। जब भी हम अपनी स्ट्रेंथ्स और वीकनेसेस को असेस किए बिना एक्सपेक्टेशन सेट करेंगे, we will fall short. Failure की गुडनेस के बारे में हमने ये बड़ा वीडियो बनाया है, if you wish to watch. We can not choose what happens to us, but we can certainly choose how we react. हम बहाने बना सकते हैं, दूसरों को ब्लेम कर सकते हैं, टॉक्सिक नार्सिसिस्ट लोगों के साथ रह सकते हैं, या फिर हम सब कुछ छोड़ छाड़ कर खुद को एम्पावर कर सकते हैं, एक ब्राइटर फ्यूचर क्रिएट कर सकते हैं। चॉइस इज आवर्स, और यही है फोर्थ harsh truth. हर जंग लड़ना ज़रूरी नहीं है। जंग लड़ना और जंग छोड़ के भाग जाना, मेरे हिसाब से ये दोनों ब्रेव डिसीजंस हैं। कायर तो वो हैं जो डिसाइड ही नहीं कर पाते कि लड़ाई करना है या लड़ाई छोड़ना है। So choose the battle wisely, to fight और टू टेक अ फ्लाइट। ये है fifth harsh truth. Sixth harsh truth है कि हर वो शख्स जो आपकी तारीफ करता है ज़रूरी नहीं है वो आपका दोस्त हो। आजकल दोस्त बड़ी जल्दी बन जाते हैं, बस फ्रेंड्स रिक्वेस्ट भेजिए या एक्सेप्ट कीजिए, बन गए नए दोस्त। सिर्फ इसीलिए कि वो आपसे अच्छे से बात करते हैं, वो आपके दोस्त नहीं बन जाते। सच्चा दोस्त तो वो है जो आपको गलतियों में, आपकी मुश्किलों में, बुरे समय में आपका साथ दे। इसीलिए किसी को तब तक दोस्त मत समझिए, तब तक दोस्त मत कहिए जब तक उन्हें परख ना लिया हो। दोस्ती के बाद नेक्स्ट harsh truth है अबाउट दुश्मनी। जैसे हर तारीफ करने वाला दोस्त नहीं होता, वैसे ही हर रिजेक्ट कर देने वाला, हर इंसल्ट करने वाला आपका दुश्मन नहीं है। दुश्मन वो नहीं है, दुश्मन आप खुद हैं अपनी पीस के। जब उनकी कही एक नेगेटिव बात को आप बार बार याद करते हैं और परेशान होते हैं, आप खुद के दुश्मन बन जाते हैं।
उनकी एडवाइस, उनका ओपिनियन सिर्फ उनका परसेप्शन है, रियलिटी नहीं। और यदि रियलिटी है तो भी वो आपके दुश्मन नहीं है, क्योंकि वो आपको आईना दिखा रहे हैं और मौका दे रहे हैं इम्प्रूवमेंट का। No one can fight our battles, ये है एट्थ harsh truth. हम अकेले दुनिया में आए थे, फिर हमें मिले पेरेंट्स, भाई बहन, दोस्त, पार्टनर्स, किड्स, लेकिन क्या वो सब हमारे साथ हमेशा रहे? जो अभी साथ हैं क्या वो हमारे साथ हमेशा रहेंगे? या फिर क्या हम हमेशा किसी के साथ रह सकते हैं? शायद नहीं। फैमिली, फ्रेंड्स, वेल विशर्स हमें सपोर्ट कर सकते हैं, लेकिन हमारा दर्द, हमारा दुख, हमारी तकलीफ़ हमें खुद ही फेस करना है, चाहे वो इमोशनल परेशानियां हों, फिज़िकल तकलीफ़ हों या फिर फाइनेंशियल हार्डशिप्स, सब कुछ हमें फेस खुद ही करना है। Life is the walk of the alone. इसीलिए खुद को एम्पावर कीजिए, मीनिंगफुल रिलेशनशिप्स को नर्चर कीजिए, मीनिंगफुल तरीके से अपनी लाइफ को स्ट्रक्चर कीजिए। जीवन चलने का नाम, अकेले चलने का नाम, इसीलिए live and let live. Ninth harsh truth है कि हम हमेशा खुश नहीं रह सकते। ऑल्दो हमें सिखाया गया है हमेशा खुश रहो, एटलीस्ट खुश दिखो। I say all emotions are beautiful. When you are sad, cry, scream और do whatever you feel like. Important ये है कि दुख में, डिस्ट्रेस में हम क्या करते हैं। It's okay to be not okay sometimes. Good and bad together, that's called life. Accept the bad and sad and enjoy the good and happy with grace. Nothing is permanent. और आखिरी harsh truth है दैट परफेक्ट टाइम, वो सही समय कभी नहीं आता। पहले हम इंतज़ार करते रहते हैं परफेक्ट मोमेंट का, और हर बीतते मोमेंट के साथ चीज़ें और और मुश्किल होती जाती हैं, और फिर हम रिग्रेट करते हैं कि पहले क्यों नहीं किया, पहले क्यों नहीं कहा। इसीलिए परफेक्ट टाइम का इंतज़ार मत कीजिए। Do it now. Hit the like button now. Video ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से शेयर कीजिए, उन्हें भी ये सारे harsh truths बताइए। I know they are very very uncomfortable, लेकिन तो भी क्या हुआ, हैं तो ट्रूथ्स ही ना। हम जितनी जल्दी इल्यूजन और फेक कंफर्ट से बाहर आके इन्हें एक्सेप्ट करेंगे, उतनी जल्दी प्रोग्रेस करेंगे। कमेंट कीजिए, फीडबैक दीजिए, आपके पास कुछ और एम्पावरिंग ट्रूथ्स हों तो वो भी बताइए कमेंट करके। हमारे मिशन Holistic Empowerment से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन हिट कीजिए। Bye bye, see you next week. Till then, get empowered and stay happy.